Hey Guys Welcome back to my channel आज की वीडियो में हम आपको ये बहुत प्यारा सा हेयर बनाना बताएंगे आप में से काफी सारे लोगे कॉमेंट आए हैं कि हेयर बनाना बताएं और काफी टाइम से आप लोग बोल ले ओ तो आज हम आपको ये बहुत प्यारा सा सिंपल सा हेयर बेंट बनाना बताएंगे अगर आपको वीडियो प्रसंद आए तो इसको लाइक करें और कॉमेंट करके जरूर बताएं आपका प्यारा सा कॉमेंट जरूर आना चाहिए क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कॉमेंट करते हैं और देखे बहुत सिंपल है आप इसकी मैचिंग के ड्रस बना सकते हैं हमने अपने चैनल ओल होम टिपस पर बहुत सारी ड्रस ढाल रखी है तो आप इसमेचंग का हमने एक की स्कर्ड बनाई ए कि मैचंग रिंद्ग हम डिसक्रप्षन?". ब्स में दे दिंगे, fraction और top है तो बोज आकर द लेने के बाद इसकें अंधर डालेंगे और यह दो करके फंदे निकालेंगे डबल करोसे सीट बना लेकर और हम बापत इसी जगें डालके एक डबल बीज में बनाया है उसमें डाल के इसको इस तरीके से किया एक दो तीन चार चार चेन लेकर चेन को काउंट कर लिया तो एक डबल क्रोश हो गए हमारे पास एक और बना ली दो हो गई एक चेन बापस इसी जगे दो बनाएंगे एक और एंदो देखें फिर से हम इसको गुमाएंगे बीच में डाल कर और इस तरीके से सिलिप इस्टेज बनाया चार चेन लेंगे एक दो तीन चार बापस इसी जगे एक डबल क्रोश से बनाएंगे एक चेन और बापस इसी जगे दो डबल क्रोश से और बनाएंगे एक और एंदो ठीक है इसी तरीके से हमें बनाते जाने अभी मेरे पास तीन बार ये डिजाइन बनी है देखें तीन डिजाइन बनी है इसी तरीके से फिर से हम इसको गुमाएंगे और गुमाने के बाद फिर से बनाएंगे देखिए बीच में डालेंगे सिलिप स्टेच किया चार चेन एक डबल क्रोश या एक चेन और फिर से दो डबल क्रोश या ठीक है तो इसी तरीके से हम इसको बनाते जाएंगे फिर आगे आपको दिखाते हैं तो चार बार यह डिजाइन हो गई हमारे पास तो देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 यह 24 बार हमने डिजाइन बना ली है इतना हमारा यह बन गया है ठीक है अब इसको हम साइट करके और फूल बनाना बताएंगे आपको तो फूल बनाने के लिए सबसे पहले तो हम चेन बनाएंगे यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच चेन ब ठीक है अब 1, 2, 3, 4 चार लेकर इस जगह डालेंगे इसके इंदर बनाना निकाला है फिर से पहले 1 फंदा निकाला है फिर धो निकाले impacto फिर से देखी एक निकाला फिर धो करके तो निकाले ठीक है फिर से देखी पहले एक फंदा फिर देखे दो अभी देखिए फिर से एक बार और बनाएंगे टूटल तीन बार हमें बनाना है और अब सारे फंदे हम एक साथ निकालेंगे एक और दो दो चेन लेकर फिर से देखिए एक दो तीन सारे फंद एक साथ निकालेंगे एक दो दो चैन ले ली ठीक है फिर ते देखिए एक लाश्ट का फंद हमें नहीं निकालना है ठीक है दो और एत टीन सारे फंद एक साथ निकाल दी 1, 2, 2 chain लेने ठीक है, तो 1, 2, 3, 4, 4 बार यह design बनी है, फिर से देखिए, कि इस तरीके से बनाएंगे 1, 2, और ए 2, 3, सारे फंद एक साथ निकाल दी है, फिर से देखिए, इसमें बनाएंगे हम, टोटल छे बार हमें बनाना है देखे इस तरीके से सारे फंदे एक साथ निकालेंगे दो चेन लेकर इसमें जोइन करेंगे इसमें डालकर इसको जोइन करेंगे इस तरीके से अब इसमें बीच में लेकर आएंगे इसको यहाँ पर यहां पर में रेकर आएंगे एक दो तीन चार पांच पांच चैन लेकर दो बार बल्लेकर बापत हम इसी जगे डाल कर हम इद कि की ट्रिपल क्रों से बनाएंगे चेन को count किया तो हमारे पास यह दूसरी triple crochet बन देए ठीक है चेन को भी count कर लेंगे हम दो हो गई तीन चार देखे चार हो गई दो बार बन लेके फिर बनाएंगे पाँच एक दो तीन चार पाच पाच चेन लेके इसमें डालकर हम इसको slip stitch बना देंगे ठीक है अब यहां डालेंगे स्वारी single crochet से जोइन करेंगे पाच ट्रपल क्रोस्य के बाद हमें चार चेन लेकर पाच चेन लेकर इसको बापस slip stitch या फिर सिंगल क्रोसिया से जोइन करना है अब देखें फिर से एक दो तीन चार पांच पांच चैन लेके दो बार बल लिया चैन को काउंट किया तो एक ट्रपल क्रोस हो गई हमारे पास और यह दो हो गई तीन चार पांच पांच बार होने के बाद एक दो तीन चार पांच हो गई अब देखें पांच चैन लेकर एक दो तीन चार पांच इस जगह डालकर सिंगल क्रोसर से जोइन करेंगे ठीक है इसी तरीके से जितने भी हमारे पास इस पेस हैं जगह है इस सब में हम बनाते जाएंगे इस फूल को complete करने के बाद, आगे हम आपको दिखाते हैं यह दिखिए, हमने पूरा full बना लिया है, इस तरीके से आपको यह दिखेगा ठीक है इस तरीके से full बनगे हमें छोटा सा full बनाना है, pink colour का क्योंकि हमने hair band pink color का बनाया है, इसलिए हम छोटा सा जो फूल लगाएंगे वो पिंक कलर का लगाएंगे वर हम आपको वाइट कलर में दिखा रहे हैं ताकि डिजाइन अच्छे से दिखे ठीक है तो पाच चेन लेकर हमने इसको जोइन कर लिया तीन चेन बना ली और बीच में डालकर इसमें देखिए एक डबल क्रोस या चेन को सिलिप इस्टिच जोइन कर लिया एक दो तीन तीन चेन लेकर चेन को काउंट किया तो एक डबल क्रोस या और ये दो डबल क्रोस या हो गई देखिए दो डबल क्रोस या बापत इसी जगे बनाएंगे तो तीन डबल क्रोस या हो गई फिर से बनाएंगे तो चार डबल क्र सब्सक्राइब नहीं है एक कुछ सिल्ह पिश्टेज जोइन कर लिया ठीक है फिर से देखिए तीन चेन चेन को काउंट किया तो दूडबल क्रोस या देखिए हो गई तीन और चार चार के बाद फिर से हम तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन बापत इसी जगह डालकर सिल्ह पि बनाई आप उन्म क्लर से हम पाँच पत्ति वाला फूल से बनाा है इसे तरीके से वाईिट करें से उसमें एपको दिखा तो यह सब्यांना दूंता दूसरी आफ वैसा और पिंक करो से तो पूरी सिलाई लगाने के बाद हम आपको आगे दिखाएंगे दिखिए बहुत ही प्यारा सा हेयरवेंट बन गया है तो आप लोग इसको जरू ट्राई करें वीडियो कैसा लगा कॉमेंट करके बताएं एक वीडियो का लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहे हैं जाके देखें तो उसके मैचिंग के आफ ड्रस बना सकते हैं बच्ची की बहुत प्यारी लगने वाले हैं तो अब मैं आपको मिलती हो पनी अगली वीडियो में जब तक आप इसको एंजोई करें बाई